और सांती से सुने माइक नहीं ना आज खराब हो गया हाँ मैं बोले कि चले बोले सबसे पहले है आज का इंपोर्टेंट आज को दिन क्यों इंपोर्टेंट है हमारे लिए खिम लटे क्यों तो आज है 10 अक्टूबर आज के दिन हम लोग World Mental Health Days मनाते हैं World Mental Health Day यानि की वेश्व मानसिक स्वास्त दिल घिणत्स तो मानसिक स्वास्त क्या होता है हम लोग जहों दिस्क्राइब ज़र आपके दिखते हैं कि बहुत लोग परेशानी में पढ़ जाते हैं किसी बात खोले कर के तो परशानी में पढ़के कभी-कभी क्या होता कि उनका है बहुत खराम हो जाता है बहुत सरी छीजों को ले करके वो बिमार पढ़ जाते हैं जैसे कुछ बच्चे हैं तो वो पढ़ने वारे बच्चे अगर हैं तो उनको इस बात की चिंता हो सकती है कि मेरा रिजाल्ट अच्छा नहीं हो रहा है, तो इसके लिए वो चिंता में पढ़ सकते हैं, उन्हें पढ़ने का वक्त नहीं मिल रहा है, इसके लिए वो चिंता में पढ़ सकते हैं, सभी के लिए अलग अलग तारण हो सकते हैं, चिंत आप सभी को पता है कि हमारा दिमाग ही जो है वो पूरे शरीर को कंट्रोल करता है है ना हमारे शरीर को कउंपे पत्रोल करता है चैंशने ये बहुत पात्वपून है हमारे लिए जीबाग को स्वस्त राधना देग्या जना देदी तो दिमाग को स्वस्त प्रचत पर आझ तो आज करूंँ लोग कि अवर्यनिस धेक्र दे किन दिम्नातरह माये और कि Peggy स्वास्त दिवास बोलिए 10 अक्टुवर को मनाया जाता है आज 10 अक्टुवर है ना है कि नहीं तो दिमाग को स्वास्त रखने के लिए क्या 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 जाता है दिमाग अगर स्वास्त नहीं रहेगा तो हम कुछ काम कर पाएंगे कुछ नहीं दिमाग पर ही सब कुछ टिका हुआ है तो उसके बारे में मैडम बटा रही है ध्यान सुलिए ना तो बहुत सारी छोटी छोटे ऐसी अक्टिविटीज है जिससे हम लोग अपने मानसिक स्वास्त को फीप संतुलिक अवस्ता में रख सकते हैं संतुलन में रख सकते हैं मैं आपने जमारतारी को अच्छा में अच्छा में अच्छे करना है लेकिन अपने पढ़ने के रूटीम में से थोड़ा खेलने का समय निकालो जरूर से खेलो कोई भी मानसिक खेल या अपने जोस्तों के साथ या अपने भाई बैन के साथ जरूर खेलो अगर तुम्हारे पास नहीं है घर में कोई खेलने वाला तो थोड़ी दीर के लिए कुछ योगा अगर कर सकते हो कुछ भी नहीं तो बस आख बंद करके थोड़ी दीर अपने आपको सोचो कि हम कुछ भी नहीं करना है कोई काम नहीं करना है दस मिनट के लिए अपने आपको को बंद करके रेस्ट पोजिशन में जाना है या तो कुछ खेल है मालसिक खेल वगरा तो खेली सकते हैं कोई अपने पसंद का गाना सुन सकते हैं और हमेशा कोई भी प्रॉब्लम जब भी आती है कोई समस्य आती है तो उसका समध्हान क्या होगा उसके लिए सोचो अब यह प परिशानी से और उसी में भूटते जा रहे हैं उसी में परिशान होते जा रहे हैं तो कोई भी उसका solution नहीं निकलेगा तो एंशा खोज़ो कि हम जो हमारे सामस्य गया समाधान दिका सकते हैं हमेशा problem solving होने की सोचो, कभी भी एक समस्या को carry करने के अपने साथ ढोले की कोशिश मत करें, तो इस सारी चोटी चोटी बातों से हम लोग अपने मांसिक स्वास्ति को तंदरुस्त रख सकते हैं, और ऐसा तुम लोग को लगता होगा कि मैं क्या बोल रही है, लेकिन ये अभी इस तरह से ये बिमारी बढ़ रही है बच्चों में, चाहे कोई भी बड़ों में, जवाल लोगों में, यूच में, बुड़ों में, लोग बहुत तरह से परिशान होते हैं, शहरों में, बुड़े लोग अकेले रहते हैं, बड़े बड़े शहरों में, तो वो चिंता में बड़े लोग हैं, उनका कारियर नहीं अच्छा कहीं बन रहा है, तो वो चिंता में रहा कर परेशान होते हैं, और कभी-कभी खुदकुशी भी कर लेते हैं, तो ऐसा नहीं है कि यह कोई बीमारी नहीं है, यह बहुत बड़ी बीमारी है, और इसको हमेशा शुरू से ही इसको मेंटल है, तो मेडम बहुत अच्छा भी बताई, मेंटल है आज दीन है, तो इससे क्या होता है, कि आप डिप्रेशन में चले जाएगा, तनाव अगर रखेगा, तो डिप्रेशन में जाएगा, और दूसरा भूलने की भीमारी होगी, दो, और तीसरा पागलपन, और इससे जब आप साद में लोग चले जाते हैं, तो आत्मत्या करते हैं, छोटे-छोटे बत्चे आत्मत्या कर रहे हैं, यह तो ब्रिथ वाला अभी हम लोग आध मना रहे हैं, लेकिन इससे सभी पिरिथ हो रहा है, तो इसके लिए मैडम बहुत अच्छा बताई, कि हम कोई भी तन करना शारणिक स्रयं करना है शंगीत सुनना है एक फेल पूज संगीत यह ऐसा माध्यम है जो डिकरेशन दूर करता वह तुमको अच्छा लगे उसको सुनों और वैसा करो समझने ने इसे क्या होगा डिकरेशन दूर होगा लेकिन तनाउं को धोना नहीं है सब कुछ का अपना एक समाधान है, सब कुछ का अपना क्या है, कोई भी कह दिया, कोई भी बात है, तो हम संगीत सुन लें, किसी से कह दें, अपने दो साथी से उसका चर्चा भी करें, उसको हटा दे तुरंट, उसको ढोके ना चलें, तो इससे हम बच सकते हैं, तो समझ गये तब हमारा ब्रेन स्वास्त रहेगा और ब्रेन को स्वास्त रखना बहाल जरूरी ठीक